बेहदी शर्वना कि अगर भूक से किसी शक्स की मौत हो जाती है तो अपने आप में ये सवाल खड़ा करता तमाम दावे कहां गए अगली ख़बर पर बढ़ेंगे सिम्डेगा की खबर है पुरू मंतरी अनो से का पैयरॉल पर बाहर निकले एक महिने के लिए पैयरॉल पर बाहर निकले नो से का आईजिता अधीक संपथी रखने का मामला इन पर दर्ज है अलाकि फिलाल एक महिने के लिए बाहर आये है पैरॉल पर बाहर आये है इन पर जो मामला चल रहा आई से अधीक संपत्ती रखने का मामला है जिसे लेकर जेल में बंध है नोसिक का पुरु मंत्रिय नोसिक का पैरोल पर बाहर निकले एक महिने के लिए पैरोल पर बाहर आये है मामला जो इन पर चल रहा आई से अधीक संपत्ती रखने का मामला है जिसे लेकर जेल में बंध है जादा जानकारिकल हमारे साथ सन्वाजाता आमेर सिम्डेगा से फोन लाइन पर जुड़ चुके है आमिर जानना चाहेंगे पुरु मंत्री नोसिक का एक महिने के लिए पैरोल पर बाहर आये है इन पर जो मामला चल रहा है आई से अधीक संपत्ती रखने का मामला जिसे ल फिल्हाल ह RAW अधा जैल नाची में बंद हैं और जैल मैनवल के मुताबिक उन्होंने इतनी अवजी की सजा काटी थी इस आवजी की आदहार पर अडालत चे पैरोल मांगा था परहण्house को पो बहर चुके हैं जी यह कि जयल से बाहर आ चुके है जी जी जेल से बाहर निकल चुके है पैरोल पर जिल से उनको बाहर आ चुके हैं होटवार जेल से अब उसमडेगा के लिए रवाना हो चुके हैं और एक माह तक उन्देगा में रहेंगे उसका अत्म शमर्थन करना होगा अदालत में या फिर पेरोल के अवाधी बढ़ाने के लिए अगर अरजी दते हैं अरजी स्विकार होती है ति इनकी पेरोल के अवधी बढ़ सकती है चलिए बहुत बहुत शुक्री आमीर तमाम जानकार के लिट सिम्डेगा समारे साथ फोन लाइन पर आमीर एक महीने के पेरोल पर पुरुमंत्री इनोसिक का बाहर आये जेल से आई से अधीक संपती रखने के मामले पर जेल में बंद इनोसिक का जो की पैरोल पर फिलहाल बाहर आते हुए